हेलो दोस्तों, मैं आप सबकी शालिमा। सत श्री अकाल, नमस्ते, गुड मॉर्निंग। तो लास्ट प्रीवियस पार्ट देख लेते हैं कि हमारा प्रीवियस पार्ट क्या था। तो प्रीवियस पार्ट में लास्ट में देखा था कि Shreya का भाई जो यश होता है वो शेयर कर रहा होता है Krishna को। तो आती है और Shreya और Shreya उसकी साड़ू का पल्लू ठीक करती है और ठीक करने के बाद अब देखते हैं आगे। तो फिर उसका भाई वहाँ से चला जाता है किचन से और किचन से जाने के बाद वो अपने रूम के बालकनी से खड़ा होके Krishna को घूर रहा होता है। तो और Shreya जब किचन से निकलती है तो उसकी नज़र अपने भाई पे पड़ती है तो वो थोड़ा सा इरिटेट हो जाती है। और उसका जो किचन साइड होता है वो थोड़ा ओपन किचन होता है तो इसके वजह से वहाँ से उसके रूम के बालकनी से इजीली किचन में देखा जा सकता है। तो इसलिए वो वहाँ पे खड़े होकर उसको घूरता रहता है। तो फिर उसके बाद से जो Shreya होती है फिर वहाँ से वो चली जाती है। तो फिर जाती है वो अपना लैपटॉप उठाती है और आके हॉल में बैठ जाती है और अपना काम करने लगती है। बट काम से ज़्यादा उसका ध्यान उसके भाई पे होता है। वो अपने भाई को ही देखती रहती है कि वो तब से घूरे जा रहा है। तब तक सोनिया जी की आवाज़ आती है Krishna को कि Krishna क्या डिनर बन गया? तो बोलती हैं कि हाँ मम्मी बन गया, सबको मैं बुला लेती हूँ डिनर के लिए। तो इधर आके सबका डिनर लगाती है Krishna सबके लिए डिनर लगा देती है। तो वो खड़ी रहती है और सब लोग डिनर कर रहे होते तो Shreya बोलती है कि तुम भी बैठ के डिनर कर लो साथ में ही। तो वो Krishna भी बैठ जाती है साथ में डिनर के लिए। तो फिर ऐसा होता है कि आ, सब लोग डिनर कर रहे होते तो उसका भाई जो होता है बार बार उसको टच करने की कोशिश करता है। तो Shreya इस बात पे ध्यान दे रही होती है तो ये बात उसको अच्छी नहीं लगती है। तो Shreya क्या करती है कि Krishna को बोलती है कि Krishna मुझे उधर से वो पास करो ना, तो वो सैलेड मांग रही होती है। तो वो पास करती है तब तक उसका हाथ में नाइफ़ होता है। नाइफ़ ज़ोर से नीचे गिरता है तो उसकी वजह से उसका भाई का ध्यान नाइफ़ के जो शोर होता है उस पर चला जाता है। फिर सारा चीज़ें नॉर्मल हो जाती हैं। फिर सब लोग डिनर करने लगते हैं। तो जो यश होता है वो Shreya से बोलता है कि आ, आ, Krishna रोटी पास करो ज़रा। तो वो रोटी पास करती है। तो टॉप ऑफ वो हाथों से छूते हुए रोटी को लेता है। तो ये चीज़ Shreya देखती है तो उसको गुस्सा आता है और ज़ोर से जो स्पून होता है उसको अपने प्लेट में वो करती है। तो उसके वजह से रखती है तो आवाज़ होता है। तो फिर सोनिया बोलती है क्या हुआ बेटा, तुम तुमसे आज ये सब सारी चीज़ें गिरती फिरती रह रही हैं। तो कह रही कहती है कि नहीं माँ, बस वो ऐसे हाथ से छूट गया। तो फिर इसके बाद इन लोगों का डिनर ख़त्म होता है। तो डिनर ख़त्म होता है, फिर Shreya चली जाती है वहाँ से और फिर Krishna भी किचन चली जाती है, सारा सामान समेटती है और सब कुछ सही से लगा के फिर फिर निकलती है किचन से और फिर वो जाती है अपने किचन के तरफ। तो क्या होता है कि वहाँ पे Krishna जो होती है ऑलरेडी फ्रेश होके बैठी रही रही होती है। तो वो जाती है, Krishna चेंज करती है और उसके बाद से चेंज करती है और फिर आती है। तो देखती है कि Krishna बहुत परेशान है। तो Krishna परेशान है तो Shreya पूछती है कि क्या हुआ, तुम इतनी परेशान क्यों लग रही हो? तो वो कहती है नहीं कुछ नहीं, ऐसे ही बस, कोई परेशानी नहीं है। तो वो बोलती कि नहीं, मुझे लग रहा है कि तुम्हें कोई प्रॉब्लम हो रही है, तो अगर तुम्हें कोई प्रॉब्लम हो रही है तो तुम मुझे बता सकती हो। तो Krishna जो होती है कहती है कि नहीं नहीं कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो बड़े इंसिस्ट करने के बाद Shreya के तो वो बताती है कि पता नहीं मुझे गलतफहमी हो रही है क्या, बट यश काफ़ी दिनों से मुझे ऐसा लग रहा है कि वो मुझे छूने की कोशिश कर रहे हैं, तो शायद लगता है कि मुझे गलतफहमी हो रही है। बट वो Shreya वो बात समझ जाती है कि इसके साथ वो पहले भी ऐसे कर चुका है। तो वो कहती है अच्छा ऐसा है, तो तुम्हें जब लगे कि ऐसा कुछ गलत हो रहा है तो तुम उसी वक्त बोल दिया करो Krishna, तुमको ऐसे चुप रहने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो मुझे लगा कि शायद आपका भाई है तो शायद आप मेरी बात ना समझे, तो कहते ऐसे कैसे नहीं समझ सकते हैं, तुम मुझसे कुछ भी कह सकती हो, तुम मेरी फ्रेंड हो। तो लाइक ये कह के कहती है अच्छा ठीक है तुम सो जाओ, हाँ मैं अभी आती हूँ। तो वो कमरे से बाहर निकलती है और अपने भाई के कमरे की तरफ जाती है। तो फिर नॉक करती है तो उसका भाई दरवाज़ा खोलता है और बोलता है कि तुम यहाँ इस टाइम तो कहते हैं कि हाँ मुझे तुमसे थोड़ा बात करनी है थोड़ी देर। तो कहते हैं कि ठीक है, आओ अंदर। तो फिर उसके बाद ये चीज़ होता है कि उससे बोलती है कि तुम ये क्या कर रहे हो जो अभी तुम डिनर पे कर रहे थे। तो कह रहा है, कहता है कि, कि मैं क्या कर रहा था? तो वो बोलती है कि मैं देख रही थी तुम क्या कर रहे थे। तुम Krishna से दूर रहो। तो वो कहता है कि क्यों क्यों दूर रहूँ? तुम्हें याद नहीं है तो तुमसे पहले मेरी शादी होने वाली थी उससे, और जो तुम उसको नहीं दे सकती वो मैं दे सकता हूँ। तो वो कहती है कि क्या तुम दे सकते हो और मैं नहीं दे सकती हूँ। तो फिर थोड़ी देर के बाद उसको ध्यान आता है कि वो क्या बोल रही है। तो कहती है कि देखो अभी ये तुम जो बोल रहे हो ना तुम्हारे लिए अच्छा नहीं होगा, जो भी तुम उसके लिए बोल रहे हो। तो कह रहे कि तुम्हें क्या फ़र्क पड़ता है और तुम उसको खुश कैसे रख पाओगी, वो नहीं रख पाओगी, तो इससे अच्छा होगा कि तुम उसको छोड़ दो और उसको मेरे पास आने दो। तो वो कहती कि तुम अगर फिर से ऐसे अपने गंदी ज़बान से उसका नाम लिए तो मैं तुम्हारा मुंह तोड़ दूंगी, बीवी है वो मेरी, ऐसा लाइक that कह के। और कहती है कि याद रखना अगर फिर से दोबारा किया तो जान से मार दूंगी। ऐसे कांच पे हाथ मारते हुए और दरवाजे पे मारती है तो उसका कांच टूट जाता है और उसके हाथ में चुभ जाता है और ऐसे बोल के चली जाती है। तब तक आती है रूम में तो देखती है कि Krishna सोई नहीं होती है, तो देखती है कि उसके हाथ से ब्लीड हो रहा है। तो ब्लीड हो रहा है तो वो कहती है कि ये कैसे हुआ, तो वो बहाना कर देती है कि हाँ वो बाहर मैं गार्डन में टहलने गई थी तो हाथ में दरवाजे से लग गया। तो वो बोलती है कि अच्छा कोई नहीं। तो वो फर्स्ट एड किट लाती है, उसका हाथ मरहम करती है और बैंडेज लगाती है और कहती है कि अब चलो तुम रेस्ट कर लो। तो फिर वो दोनों सो जाते हैं। फिर ऐसा होता है कि मॉर्निंग होती है। मॉर्निंग होने के बाद जैसे कि ऑलवेज़ की तरह Krishna ऑलवेज़ फर्स्ट उठती है तो वो जाती है, फ्रेश व्रेश होती है, तैयार होती है। तो जब वो अपने बाल झटक रही होती है तो उसके कुछ बूंदें उसके फेस पे पड़ती हैं Krishna के, सॉरी Shreya के, तो उसकी नींद खुल जाती है और उसको नींद खुलते ही उसकी नज़र Krishna पे पड़ती है जो तैयार हो रही होती है।
तो तैयार हो रही होती है तो फिर देखती है तो बड़े ध्यान से उसको देख रही होती है तो उसको उस टाइम वो बहुत खूबसूरत लग रही होती है। तो वो फिर देखती है कि वो अपना पल्लू ठीक कर रही होती है तो वो नज़र घुमा लेती है, दूसरी तरफ़ कर लेती है। फिर कहती है कि मैं क्यों आ, ऐसा कर रही हूँ, वो तो मेरी ही है तो मुझे तो देखना ही चाहिए। तो फिर वो देखने लगती है। तो आ, फिर तब तक जो Krishna होती है पलट जाती है तो देखती है कि Shreya जग चुकी है तो कहती है कि अच्छा तुम जग गई तो एक काम करो फ्रेश हो लो, फ्रेश होकर नीचे आ जाओ। तो बोलती है हाँ ठीक है। तो वो चली जाती है तो चली जाती है। तो इसको ऐसा लगता है कि अरे यार मैं क्या कर रही तो क्या सोचेगी मेरे बारे में। तो फिर वो उठती है और जाती है फ्रेश होने के लिए, फ्रेश होके आती है। तो वो टॉवल में ही होती है तो टॉवल में होती है और ऐसे ही आके सोच रही होती है कि मुझे कौन सा ड्रेस आज पहनना है। तो ऐसे सोच ही रही होती है तो तब तक उस <clears throat> Krishna के फ़ोन पर रिंग होती है तो वो Krishna को आवाज़ लगाती है कि Krishna तुम्हारे फ़ोन पे रिंग हो रही है। तो Krishna आती है तो दे खोलती है दरवाज़ा तो देखती है कि Shreya ऐसे ही खड़ी है। तो वो आँखें बंद करके दूसरे साइड मुँह करके खड़ी हो जाती है। तो कहती है कि तुम एक बार दरवाज़ा नॉक नहीं करना चाहिए तो वो बोलती है कि तुम्हें कपड़े पहन के नहीं रहना चाहिए। तो कहती है कि तुम आने से पहले नॉक तो कर कर लिया करो, ये अच्छे मैनर्स होते हैं। तो वो बोलती है कि तुम वॉशरूम में भी तो कपड़े चेंज कर सकते। तो वो कहती है कि वॉशरूम में कपड़े कौन चेंज करता है। फिर उसके बाद अच्छा अच्छा ठीक है ठीक है तुम लड़ो मत, मैं कपड़े चेंज कर लेती हूँ जल्दी से। तो वो जल्दी जल्दी कपड़े चेंज कर लेती है। तो कपड़े जब चेंज कर लेती है तो फिर आ देखते हैं कि आ, फिर वो बोलती है ठीक है मैंने कपड़े पहन लिया, तुम अब टर्न हो सकती हो। तो वो टर्न होती है तो फिर तब तक उसका फ़ोन का रिंग कट जाता है। तो वो जब Shreya की तरफ देखती है तो वो हंसने लगती है। तो वो कहती है कि तुम हंस क्यों रही हो इतना। तो कहती है कि नहीं कुछ नहीं। तो कहती है कि नहीं तो मैं कुछ तो मेरे फेस पे कुछ लगा है। तो कहती है कि नहीं। तो फिर तुम्हें इतनी हँसी क्यों आ रही है। तो वो बोलती है कि नहीं बस ऐसे ही। तो वो अपने शर्ट्स के बटन की तरफ ध्यान नहीं होती तो जल्दी जल्दी में उसके शर्ट का बटन जो होता है टूट गया होता है तो उसको वो देख के हंस रही होती है। तो फिर उसका ध्यान उस पर जाता है तो तो कहती है वो शर्ट, फिर मुझे शर्ट चेंज करना पड़ेगा।
तो ऐसे परेशान होकर खड़ी रहती है तो फिर Krishna कहती है, तुम परेशान मत हो, मैं कुछ करती हूँ। तो फिर वो जाती है धागा और लेके आती, सुई लेके आती है तो वो उसके बटन को स्टिच करने के लिए हाथ मांगती है तो वो Shreya अपना हाथ दे देती है। तो कहती है कि पागल, मैं तुम्हारा हाथ नहीं मांग रही, बटन मांग रही तो स्टिच करने के लिए। तो फिर बोलती है अच्छा ओके ओके। तो फिर वो बटन देती है। तो फिर यहाँ पे ऐसा होता है कि फिर Shreya जो होती है उसको इतने करीब से देख के बड़ा खुश हो रही होती है। तो फिर वो Krishna उसके बटन को स्टिच करती है शर्ट पे। तो फिर Krishna को ऐसा लगता है कि आ, वो उसके और थोड़ा करीब आना चाहती है। तो लाइक ऐसा होता है कि वो अपना हाथ उठाती है उसके कमर पे रखने के लिए, फिर उसका हाथ अपने आप फिर नीचे कर लेती है, फिर उठाती है और फिर नीचे कर लेती है। ऐसे कर रही होती है तो उसका Krishna का जो ध्यान होता है उसके हाथ की तरफ जाता है। तो फिर ऐसा होता है कि फिर वो जल्दी जल्दी Krishna बटन स्टिच करने लगती है। तो स्टिच करने के बाद फिर से Shreya सोचती है, यार इतना क्यों सोच रही है, रख तो सकती ही है ना, तो ऐसा इसमें क्या बड़ी बात है। तो फिर वो ऐसे सोचते हुए फिर अपना हाथ आगे बढ़ाती है, बट उसके रखने से पहले ही Shreya जो होती है, Krishna जो होती है वो बटन स्टिच करके धागा काट के निकाल लेती है और फिर कहती है हाँ अब हो गया। तो ये देख के Shreya जो होती है कि हो गया, तो कहती है कि हाँ हो गया। तो थोड़ा सा अपसेट हो जाती है, यार अभी थोड़ा देर और लगता तो क्या चला जाता। तो फिर जो Shreya होती है फिर कहती है अच्छा thank you. तो फिर Krishna जो होती है कहती है कि अच्छा ठीक है, तुम तैयार होके नीचे आ जाओ, आ, मैं नाश्ता देख लेती हूँ। तो कहती है ओके। तो फिर वो चली जाती है। तो फिर ऐसे सीढ़ियों से उतरते हुए Krishna सोच रही होती है कि आज Shreya को क्या हुआ था, उसकी हरकतें ऐसे क्यों। तो फिर वो ऐसे सोचते हुए तब तक उसकी जो सासू मम्मी होती हैं वो उसको आवाज़ देती हैं कि आ, मतलब कि नाश्ता बना या नहीं बहू। तो वो बोलती है कि अभी बस जस्ट हो ही गया है माँ जी, वो मैं थोड़ा सा, तो कहती हाँ हाँ ठीक है कोई बात नहीं, अब देख लो तुम। तो वो जाती है किचन में सबके लिए फिर नाश्ता बनाती है, फिर नाश्ता लगाती है। तो फिर उधर से Shreya नीचे उतरते हुए आती है तो काफ़ी अच्छी लग रही होती है, जो बिज़नेस सूट होता है वो पहनी होती है तो वो काफ़ी अच्छी लग रही होती है तो Krishna देखती है तो उसको अच्छा लगता है। फिर उधर से यश भी आता है तो यश बैठ जाता है। तो जैसे कि नाश्ता लगा रही होती है तो यश उसको टच करने की कोशिश करता है और तो जो Shreya होती है ये चीज़ देख लेती है तो टच करने की कोशिश कर रहा है तो अपने भाई के पैर पे बहुत ज़ोर से पैर मारती है। तो उसका भाई उफ करके चिल्ला उठता है तो फिर उसके फादर कहते हैं कि आ, क्या हुआ? तुम चिल्ला क्यों रहे हो? तो कहता है कि नहीं कुछ नहीं डैड अचानक से पैर में दर्द हो गया। तो कहते हैं कि ध्यान से ध्यान रखा करो, ऐसा कहाँ ध्यान रहता है कि तुम्हारे पैर में दर्द होता रहता है। तो फिर उसके बाद सब नाश्ता करने लगते हैं तो फिर आ, उसको हिचकी आने लगती है Shreya को तो हिचकी आने लगती है तो Krishna जल्दी से पानी निकाल के उसको देती है पीने के लिए। तो पीठ पे हाथ घिसते हुए पानी देती है तो Shreya पानी पीती है तो ये चीज़ उसको बड़ा अच्छा लगता है, as as a care nature देखती है तो अच्छा लगता है उसको। फिर आ, तो फिर सेकंड थिंग ये होता है कि फिर आ, जो तभी उसी में यश बोलता है कि Krishna मुझे सब्जी प्लीज़ पास करो ना, तो वो सब्जी पास करने को बोलता है। तो Shreya जो होती है अपने भाई यश को घूर के देखती है तो फिर वो यश बोलता है दिल ही दिल में कि तू कुछ भी कर ले बेटा, Krishna तो मेरी है। तो फिर ऐसा यश बोलता है और मैं उसको हासिल करके रहूँगा। तो वो फिर उसके बाद से ये लोग नाश्ता करते हैं। फिर जो Shreya होती है तैयार हो जाती है, नाश्ता उसका फिनिश हो जाता है और वो जाने लगती है काम पे। तो जो Krishna होती है वो बोलती है कि आ, ये टिफ़िन मैंने बना दिया, लेके जाना। तो कहते ठीक है। तो फिर जब ये होता है कि जब वो टिफ़िन की बात करती है तो Shreya को मतलब थोड़ा सा उसका केयरिंग नेचर देख के थोड़ा थोड़ा वो Krishna से अटैच्ड होती जाती है। तो फिर आ, कहता है कि यश कहता है कि डैड मैं भी कंपनी ज्वाइन करना चाहता हूँ। तो फिर उसके फैमिली वाले खुश हो जाते हैं और इधर Shreya थोड़ा सा सोच में पड़ जाती है कि इसको ऐसा क्या हुआ कि ये कंपनी ज्वाइन करना चाहता है। फिर इधर से जाती है तो तब तक वो अपना फ़ोन छोड़ते हुए जाती है। तो Shreya छोड़ते हुए जाती है तो उसको फिर सोनिया जी कहती हैं कि बेटा एक काम करो, तुम चली जाओ। और ये जो है ये अपना फ़ोन छोड़ के चली गई है तो तुम उसको देते हुए आओ। तो Krishna फ़ोन उठाती है और फ़ोन उठा के देने के लिए बाहर के तरफ़ जाती है। तो अभी Shreya ढूंढ ही रही होती है कि शायद मैं कुछ भूल रही हूँ। तो तब तक यश उसको रास्ते में रोक लेता है कि Krishna तुम प्लीज़ ना मेरी एक हेल्प कर दो। तो वो बोलती है, क्या हेल्प चाहिए? तो वो सुबह देख लिया होता है कि Krishna उसके बटन स्टिच कर रही है तो क्या वो कहता है कि मेरे शर्ट के बटन टूट गए हैं तो तुम प्लीज़ स्टिच कर दोगी क्या? तो वो कहती है कि हाँ ठीक है, मैं कर दूँगी, मैं अभी आती हूँ ना। तो जैसे ही जाती है तो जाती है तो फिर Shreya ढूंढ ही रही होती है तो तब तक बोलती सुनिए तो वो पीछे पलटती है तो कहती है कि ये आपका फ़ोन। तो फिर कहती है कि thank you. तो फिर वो जैसे जाने लगती है तो उसका पैर स्लिप होता है तो जैसे ही गिरने वाली होती है तो जो Shreya होती है वो उसको पकड़ लेती है। तो ऐसे पकड़ती है तो उनकी नज़रें मैच हो जाती हैं। तो ये सब चीज़ें यश देख रहा होता है, वहाँ से वो मुट्ठी भींचते हुए गुस्से में चला जाता है वहाँ से। तो चला जाता है और फिर यहाँ पे दोनों एक दूसरे को बड़े प्यार से देख रहे होते हैं। तो देखते हैं आगे क्या होता है कहानी में। Share, subscribe please, bell icon को प्रेस कर दीजिएगा एंड thank you.